कि नरेंद्र मोधी जी ने कहा बाई और भेनों करोना आया है थाली बजाओ थाली बजाओ करोना भाग जाएगा और पूरे हिंदुस्तान से थाली बजवादी और पता नहीं क्या हुआ हिंदुस्तान धाली बजाओ उसके बाद कहते हैं घंटी बजाओ हिंदुस्तान घंटी बजाओ उसके बाद कहते हैं मोबाईल फोन निकालो उसकी लाइट जला दो अब देखिए ये व्यक्ती हिंदुस्तान का प्रधानमंत्री है गेरी बाद बोल रहा हूं ये व्यक्ति हिंदुस्तान का प्रधान मंत्री है और ये एक्षिन ले बजाए अर्द्विवास्ता की रक्षा करने के बजाए मजदूरों के लिए रेलवे टिकेट बस टिकेट करीने के बजाए देश को कह रहा है गंटी बजाओ और ये जो मीडिया वाले हैं ये 24 गंटे दिखा रहे हैं देखो हिंदुस्तान गंटी बजा रहा है गंटी बज़रे गंटी बज़रे सब जगे और ताली बजाओ भई या गंटी बज़री है और आज उत्तरपदेश में जाईए देखिए मेरे फोन पर भी वीडियो आया है लाशों का धेर पड़ा हुआ है जगे नहीं है लाशों को रखने के लिए जगे नहीं है लाशों को लखने के लिए नरेंद्र मोधी जी ने इसके बारे में कुछ बोला आपसे कि कोरोना फैल गया लाखों लोग मर गए हिंदुस्तान की अर्द्वेवस्ता नश्ट हो गई मैं प्रधान मंत्री हूँ कुछ बोला उन्होंने प्रेस वालोंने कुछ कुछ नहीं इनके मुँझे एक शब नहीं निकलता यह रखवाले हैं इनका काम रक्षा देश की रक्षा करने का है यह रखवाले हैं बिग गए हैं सब सब के सब बिग गए हैं 24 घंटा यह नरेंद्र मोधी का चेहरा दिखाते हैं क्यूं बाई और मैंनों बात समझो यह नरेंद्र मोधी की सरकार नहीं है यह दो तीन उद्योगपती मित्रों की सरकार है और यह पूरा ड्रामा जो चल रहा है यह आपके जो प्रधान मंत्री है यह उनकी कट पुतली है यह जो कहते हैं यह करते हैं इनको सिरफ बाशन देना आता है यह जाते हैं बिंगॉल में कह देंगे भाईया सोन और बंगला बना दूंगा तोपी पहन लेंगे असाम में जाएंगे घमचा पहन लेंगे राइनो उठा लेंगे और कहेंगे भाईया देखो बीजेपी को वोट दो और फिर नोट बंदी करेंगे जी एसटी लागू कर देंगे अब आप मुझे बताओ यहां पर बारी भीड है इस भीड में नोट बंदी से किसी को फाइदा हुआ कोई है यहां पर एक व्यक्ति जो कह सकता है हाँ भाईया नरेंद्र मोदी ने फाइदा करवा दिया है कोई एक नहीं है कोई यहां पर एक व्यक्ति है जो बता बोल सकता है कि यहां भाईया घंटी ने मुझे करोना से बचा दिया मोबाईल फोन से करोना भाग गया ना कोई नहीं है किसी भी दुकांदार से आप पूछ लो छोटे बिजनस वाले से पूछ लो जो इस देश को रोजगार देते हैं पचास परसेंट रोजगार ये लोग देते हैं छोटे दुकानदार छोटे बिजनस वाले कोई छोटी सी दुकान चलाता है इन से आप पूछो भाईया नोटबंदी से फायदा हुआ हाँ जोड के कहते भाईया नहीं हमें तो बर्बात कर दिया फिर पूछो GST से फायदा हुआ कहते नहीं 5-5 अलग-अलग टैक्स लगा दिये 28% टैक्स लगा दिया आज तक हमें नहीं समझा रही बात आज तक हमें GST नहीं भननी आ रही हमारा बिजनस खतम कर दिया नश्ट कर दिया आज ये देश अपने युवाओं के लिए रोजगार नहीं पैदा कर सकता ये सचा ही है क्यूं क्यूंकि जो रीड की हड़ी रोजगार पैदा करने की रीड की हड़ी है उसको नरेंद्र मोदी ने RSS ने अमिच्छान ने तोड़ दिया कैसे तोड़ा नोट बंदी करके तोड़ा GST लागू करके तोड़ा जब करोना आया उनको एक रूपिया नहीं दिया बिंगॉल से लोग जाते हैं आप लोग जानते हो समझते हो पूरे देश में आपके लोग जाते हैं काम करने कहीं भी चले जाईए मजदूरी आप लोग करते हो आप खुन पसीना देते हो जब आप लोग वापस लोटना चाहरे थे कोरोना आया नरेंद्र मुदी ने आपको बस टिकेट दिया दिया बस टिकेट रेलवे टिकेट दिया आपको नहीं कहते हैं नहीं मैं नहीं दूँगा